हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। हमने अपनी लास्ट वीडियो में किया था science chapter 4 separation of substances, जिसको हम कंप्लीट चैप्टर कर चुके हैं और आज हम करेंगे इसका बुक वर्क। तो सबसे पहले हमारे पास filling the blanks. Housewife sometimes use the method of dash. Housewives कई बार एक मेथड यूज़ करती है dash to remove unwanted substance, अनचाहे पदार्थों को फ्रॉम इटेबल, खाने वाली चीज़ों से, जैसे राइस एंड पल्सेस, दाल और चावल से अलग करती है। तो किन्हें अलग करती है वो, ठीक है, कुछ चीज़ों को उठाती है जैसे कि कंकड़ वगैरह, छोटे-छोटे पत्थर होते हैं। तो किस मेथड का यूज़ करती है वो, उसमें उसमें मेथड यूज़ होता है hand picking. Hand picking method का यूज़ करती है दाल और चावल में से अनवांटेड मटेरियल्स को हटाने में। नेक्स्ट है common salt is prepared on a large scale through the process of dash. Common salt, नमक को हम अलग करते हैं किस मेथड से, इवेपोरेशन, जिसमें हमने पढ़ा था ना कि जैसे समुंदर, अ, समुंदर के उधर से जैसे नमक कैसे गेन करते हैं, पानी तो वेपोरेट हो जाता है और नमक क्या है वहाँ पे गड्ढों में वहाँ पे हमें मिल जाता है। नेक्स्ट है separation of tea leaves from tea is done by a process called, कि हमें टी लीव्स, चाय पत्ती को चाय से अलग करना है तो हम किसका यूज़ करते हैं, छलनी का यूज़ करते हैं ना हम घर में, तो उसको बोलते हैं साइविंग। ठीक है, ये प्रोसेस बोलते हैं sieving. Next, the process of dash can be use to increase the rate of sedimentation of suspended particle in a solid liquid mixture. कि, अ, किस प्रोसेस में, किस प्रोसेस का यूज़ किया जाता है सेडिमेंटेशन के, अ, उसकी रेट को बढ़ाने के लिए सॉलिड लिक्विड मिक्सचर में, तो उसके लिए किया जाता है लोडिंग। लोडिंग प्रोसेस में यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास the method use to separate the fine particles suspended in a liquid by rotating the mixture at a high speed is known as, कि किस मेथड का यूज़ किया जाता है उन पार्टिकल्स को अलग करने के लिए जो लिक्विड में सस्पेंड होते हैं, लिक्विड चीज़ में होते हैं और बहुत ही, अ, हाई स्पीड से वो रोटेट करते हैं, उसको बोलते हैं हम सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड। इस मेथड का यूज़ डायरी में भी किया जाता है दूध से क्रीम को अलग करने के लिए। ठीक है, अब हम करेंगे मैचिंग, मैच द फॉलोइंग। तो सबसे पहले है हमारे पास विंड। सबसे पहले हमारे पास विंड। देखो विंड का यूज़ किस में होता है, विनोइंग प्रोसेस में। जैसे हम करते हैं ना कि, अ, कनक साफ करनी है आपको तो एक तरफ पंखा चला देते हैं, तो उसमें क्या होएगा कि जो भूसा होता है वो तो एक तरफ अलग हो जाएगा और कनक का ढेर है वो एक तरफ लग जाएगा। नेक्स्ट है chalk powder and water. Chalk powder water को, अ, इसका करते हैं हम सेडिमेंटेशन प्रोसेस में। तो आप इनके साथ साथ नंबरिंग भी लिख दीजिए। नेक्स्ट है थर्ड हमारे पास ऑयल एंड वाटर। ऑयल और वाटर को हमें अलग करना है जो कि इमिसिबल होता है, तो इसको हम सेपरेटिंग फनेल में यूज़ करते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा थर्ड का।
नेक्स्ट है हमारे पास separating peas from cooked pulao. आपने पुलाव बनाया है, जैसे हम बना देते हैं ना पुलाव, तो उसमें हम क्या कर देते हैं कि, अ, उसमें से मटर को आपने अलग करना है। तो मटर को आप कैसे अलग करेंगे पुलाव से? आप उसको हाथ से उठाकर कर सकते हैं, ठीक है, तो हैंड पिकिंग मेथड से। नेक्स्ट है हमारे पास मसलिन क्लोथ। मसलिन क्लोथ को क्या हम फिल्टर कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा फिफ्थ का। और लास्ट हमारे पास camphor and salt. Camphor and salt को हम कर सकते हैं किसकी हेल्प से? सब्लिमेशन की हेल्प से। तो इसको हो जाएगा आंसर नंबर सिक्स। तो ये हमारा, हमारे मैचिंग हो चुके हैं और अब हम करेंगे C part, tick the correct option. सबसे पहले है हमारे पास which of the following is an example of heterogeneous mixture. Heterogeneous mixture कौन सा है? हिट्रोजीनस कौन सा होता है जिसमें कि जो भी मटेरियल ले रहे हैं वो सेम कंपोजिशन में ना हो, ठीक है। शुगर इन वाटर, ये तो होमोजीनस है। एरेटेड ड्रिंक और सॉल्ट इन वाटर, ये क्या है? होमोजीनस है। और हिट्रोजीनस क्या हो जाएगा? पिबल्स इन राइस, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ये वाला, ठीक। नेक्स्ट है हमारे पास which one of the following is not an example of a pure substance. कि इनमें से कौन सी चीज़, अ, कौन सा एग्जाम्पल नहीं है प्योर सब्सटेंस का? Oxygen, copper, air, carbon dioxide. देखिए हमें पता है कि एयर है जो वो बहुत सी गैसों का मिक्सचर है। It mean क्या है, ये प्योर नहीं है क्योंकि बहुत सी गैसेस में oxygen, nitrogen, carbon dioxide, neon, argon, काफ़ी सारी गैसेस मिली होती है, तो it mean ये क्या है, प्योर नहीं है। तो इसका ऑप्शन ये हो जाएगा, ठीक। थर्ड है the process of loading help to, जो लोडिंग प्रोसेस है किससे हेल्प करती है? Slow down the rate of sedimentation, sedimentation को स्लो करने में, speed up the rate of sedimentation, speed बढ़ाने में, speed up the rate of decantation या slow down the rate of decantation. हमें पता है कि जो सेडिमेंटेशन की प्रोसेस होती है वो स्लो होती है एज कंपेयर टू लोडिंग, तो लोडिंग हम हमें हेल्प करता है सेडिमेंटेशन की प्रोसेस को स्पीड अप, उसको बढ़ाने में हेल्प करता है। फोर्थ है transferring the clear liquid into another container, कि अगर हम क्लियर लिक्विड को ट्रांसफ़र कर देते हैं किसी दूसरे कंटेनर में, leaving behind the residue is called, तो वो कुछ मटेरियल छोड़ जाता है, ठीक है, तो उस मटेरियल को हम क्या कहते हैं, तो उसे हम कहेंगे डिकेंसेशन। लास्ट हमारे पास a substance that sublimes easily is, इनमें से कौन सा मटेरियल जो आसानी से सबलाइम हो जाए। सबलाइम का मतलब क्या होता है कि जिसे, अ, मटेरियल को हीट करने पर वो सॉलिड से डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाता है। तो देखो नेफ्थलीन ऐसी चीज़ जो सॉलिड से डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाता है, तो इसका ऑप्शन होगा नेफ्थलीन।
अब हम करेंगे डी पार्ट के question answer. Answer the following question in brief. दिए गए क्वेश्चन का ब्रीफली आंसर दीजिए। First question is name any three methods used for separating a solid solid mixture. कि हमें तीन मेथड बताने हैं जिनका यूज़ हम सॉलिड वाले मिक्सचर को अलग करने में यूज़ करते हैं। तो सॉलिड वाली चीज़ हैंड पिकिंग का यूज़ करेंगे, भी हाथ से हम उठा सकते हैं इसको, थ्रेशिंग का यूज़ करेंगे एंड विनोइंग का यूज़ करेंगे, जिसका क्या है हम सॉलिड सॉलिड मिक्सचर को सेपरेट कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन अब हमारे पास, what is winnowing. Winnowing क्या होता है? Give an example of a mixture whose components can be separated by this method. और हमें एक एग्जाम्पल देना है जिसकी हेल्प से हम बता सके कि आ, मतलब कि इस मेथड का यूज़ करते हैं उस चीज़ को सेपरेट करने में। तो सबसे पहले हमारे पास है winnowing. It is a method use to separate. इस मेथड का यूज़ करते हैं सेपरेट अलग करने में, लाइटर एंड हैवियर कंपोनेंट्स, हल्के और भारी कंपोनेंट्स को अलग करने में, बाय विंड ब्लो मेथड। किस मेथड से? विंड ब्लो यानी हवा को चलाकर। जैसे आपने देखा होगा, मैं आपको पिक्चर दिखा देती हूँ। है हमारे पास है सबसे पहले ई पार्ट में answer the following questions. Question number one, differentiate between a pure substance and a mixture. हमें मिक्सचर और प्योर सब्सटेंस के बीच में डिफरेंस बताना है। Give two examples of each, और उन दोनों के एग्जाम्पल्स भी देने हैं। तो सबसे पहले हम बताएंगे प्योर सब्सटेंस। प्योर सब्सटेंस क्या होता है? It is made up of only one type of substance. कि जो प्योर का मतलब क्या है, जिसमें कोई भी मिलावट ना हो, ठीक है, वो किससे बना हो? वन टाइप, एक टाइप के सब्सटेंस से मिलके बना हो, वो होगा हमारा प्योर सब्सटेंस। जैसे कि एग्जाम्पल है सॉल्ट हो गया, शुगर होगा, प्योर वाटर है, गोल्ड, ये सब क्या है, एक ही टाइप के सब्सटेंस से मिलकर बनते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास मिक्सचर। मिक्सचर नाम से पता चल रहा है, मिक्सचर मतलब मिश्रण, मिलेगा ये, ठीक है, किससे मिलके बनेगा? ये बनेगा दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस से मिलकर। जैसे कि अ मिक्सचर is formed, एक मिक्सचर बनता है कब? When two or more substances are mix together, जब दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस को हम इकट्ठे मिक्स करते हैं इन एनी प्रोपोर्शन, ठीक है, उसको एक इक्वल रेशो में लेते हैं हम। जैसे कि एयर हो गया, सी वाटर है, लेमोनेड हो गया, लेमन वाटर है, ठीक है, तो ये सब हमारे क्या है, मिक्सचर है, क्योंकि इनमें एक से ज़्यादा ये, ये दो से ज़्यादा सब्सटेंस से मिलकर बने होते हैं।
सेकंड क्वेश्चन है हमारा, state the difference between heterogeneous and and homogeneous mixtures. हमें हेट्रोजीनस एंड होमोजीनस मिक्सचर में डिफरेंस बताना है। Give two examples of each type और इसके एग्जाम्पल भी देने हैं। First one is homogeneous mixture. देखो मैंने आपको पहले बताया था होमो मीन्स होता है सेम, ठीक है, और हेट्रो मतलब होता है डिफरेंट। तो होमोजीनस में क्या होगा, a homogeneous mixture is that which has the same composition, जिसकी सेम कंपोजिशन हो, ठीक है। और हेट्रोजीनस में क्या होगा, विच डजेंट हैव सेम, क्योंकि इसमें हेट्रो मतलब होते ही डिफरेंट है तो इसकी कंपोजिशन सेम नहीं होगी। और होमोजीनस में क्या होगा, its components are uniformly distributed, इसके कंपोनेंट्स को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, ठीक है, यूनिफॉर्मली यानी सेम, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। बट हेट्रोजीनस मिक्सचर के कंपोनेंट डिस्ट्रीब्यूट नहीं होते हैं। आगे एग्जाम्पल है होमोजीनस का, सॉफ्ट ड्रिंक्स हो गया, एलोइज हो गया, शुगर और सॉल्ट सॉल्यूशन होगा, शुगर और सॉल्ट को अगर हम वाटर में रख दें, ठीक है, तो इनको क्या है कि हम यूनिफॉर्मली ये क्या है कि इसके कंपोनेंट डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। नेक्स्ट हमारा heterogeneous, pebbles in rice, rice में पिबल्स हैं, ठीक है, अब ये पिबल्स हैं इसमें तो ये सेम कंपोजिशन तो नहीं है, क्योंकि राइस पिबल्स में मतलब हम इसको इजीली क्या इसको आ, अलग भी कर सकते हैं। And iron nails in sulphur powder, mixture of sand in water, तो ये सब एग्जाम्पल होंगे हेट्रोजीनस मिक्सचर के। थर्ड है हमारे पास, can a mixture of iodine and camphor be separated by the sublimation method, कि हम आयोडीन और कैम्फर को सेपरेट कर सकते हैं सब्लिमेशन मेथड से। Give reason for your answer, ठीक है, हमें रीज़न देना अपने आंसर के लिए, तो आंसर होगा नो, नहीं। क्यों? क्योंकि because iodine and camphor both are sublime in nature, क्योंकि आयोडीन और कैम्फर दोनों के दोनों सबलाइम हो जाते हैं नेचर में, ठीक है, तो इसलिए हम दोनों को इसी मेथड से अलग नहीं कर सकते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है हमारे पास, why does the size of naphthalene balls put in open, कि जो नेफ्थलीन बॉल्स होती है ना उनको हम हवा में खुला क्यों रखते हैं। Keep on reducing with time, ठीक है, जो ओपन रखते हैं तो वो टाइम के साथ रिड्यूस हो जाते हैं, ठीक है, गायब होना शुरू हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। क्यों? Size of naphthalene balls put in open keeps on reduces with time because of sublimation, क्योंकि सब्लिमेट हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं कि नेफ्थलीन की गोलियों को हमने रखा है, ठीक है, तो वो एकदम से क्या होगा कि सॉलिड फॉर्म में होते हैं, वो एकदम सॉलिड से डायरेक्ट गैस की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है, सबलाइम हो जाते हैं। Naphthalene is sublime in nature, और नेफ्थलीन का हमें पता है, नेफ्थलीन, कैम्फर, ये चीज़ें क्या है, ये चीज़ें सबलाइम है नेचर में और डायरेक्टली सॉलिड से गैस की फॉर्म में चेंज हो जाती हैं, लिक्विड में भी नहीं कन्वर्ट होंगी, डायरेक्टली सॉलिड से क्या है गैसियस स्टेट में चेंज हो जाएँगी। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारे पास, after a dust storm how does rain help in making air clean. कि डस्ट स्टॉर्म के बाद कैसे बारिश है जो वो हवा को साफ कर देती है। The dust particles in the air, कि जो भी डस्ट पार्टिकल होते हैं हवा में, गेट लोडेड, वो पानी बारिश के साथ पानी के साथ के लोड करते रहते हैं, लटके रहते हैं उसके साथ, एंड सेटल डाउन, और नीचे की तरफ सेटल हो जाते हैं, ठीक है, पानी के साथ, ठीक है। इसलिए जब बारिश होती है, रेन होती है, वो हेल्प करती है एयर को क्लीन करने में। सिक्स हमारा, sawdust mixed in water can not be separated in the sedimentation method, why. अब इन्होंने कहा कि जो साडस्ट होता है, जो बुरादा होता है ना, लकड़ी का बुरादा, वो पानी के साथ मिक्स हो जाता है, उसको हम सेडिमेंटेशन प्रोसेस से क्यों अलग नहीं कर सकते हैं। साडस्ट मिक्स्ड इन वाटर, कि ये मिक्स होता है पानी में, इसको हम सेपरेट नहीं कर सकते इस प्रोसेस से, because it is insoluble in water, क्योंकि एक तो ये पानी में इनसोल्यूबल है, घुलता नहीं है, so it will not settle down, तो इसलिए ना पानी में, अ, ये घुलता भी नहीं है और it will not settle down in water, और वाटर में ही सेटल नहीं होता। When the mixture of sawdust and water is keep in undisturb, जब मिक्सचर है जो सॉडस्ट का और वाटर का, उसको हम अनडिस्टर्ब करते हैं। Question number seven, the filtration method can not be use to separate sugar and salt mixed in water, कि जो फिल्ट्रेशन मेथड है उसका यूज़ नहीं कर सकते हम शुगर और सॉल्ट को वाटर से अलग करने के लिए। क्यों? क्योंकि the filtration method can not be use to separate sugar and salt mixed in water because they form a homogeneous mixture. क्योंकि हमें पता है कि जो शुगर और सॉल्ट हैं जो दोनों के दोनों पानी में मिक्सअप होते हैं वो कैसा होता है, होमोजीनस मिक्सचर होता है, ठीक है। And this method is use to separate, और इस मेथड का यूज़ करते हैं हम अलग करने में इनसोल्यूबल सॉलिड्स। और इस मेथड का यूज़ तो हम तब करते हैं ना जब इनसोल्यूबल सॉलिड हो, ठीक है, पर हमारा सॉल्ट और वो, अ, शुगर है दोनों के दोनों वो तो सोल्यूबल होते हैं, ठीक है, इसलिए हम फिल्ट्रेशन मेथड का यूज़ नहीं कर सकते इन दोनों को अलग करने के लिए। नेक्स्ट है हमारे पास, describe the method of centrifugation using an appropriate example. Centrifugation method को बताना है हमें, एग्जाम्पल के साथ बताना है। तो it is a method use to separate the fine particles. इस मेथड का यूज़ किया जाता है जो particle suspended in a liquid, liquid में जो सस्पेंड कर रहे हैं पार्टिकल, ठीक है, लिक्विड चीज़ में, by rotating the machine, machine rotate करती है एट हाई स्पीड, तेजी से। The heavier particles tend to settle down. अब देखो जो भारी पार्टिकल्स होते हैं वो तो नीचे सेटल हो जाते हैं, ठीक है, कंटेनर में, जबकि लाइटर, लाइटर का मतलब क्या है, जो हल्के पार्टिकल्स होते हैं वो ऊपर की तरफ ही क्या करते हैं, स्टे करते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि if we take some milk in a सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन, जब हम दूध लेते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन में एंड स्पिन इट रैपिडली, वो तेज़ी से बहुत ही ज़्यादा क्या है फास्टली वो स्पिन करता है, घूमता है, तो जो क्रीम है वो दूध से अलग हो जाती है, क्योंकि क्रीम हल्का होता है किसके बजाय, मिल्क की बजाय। इसे हम डायग्राम के थ्रू देखते हैं। ये जैसे दिखाई दिया इसमें ये, अ, सेंट्रीफ्यूज का यूज़ किया गया, जो मशीन है जिसकी हेल्प से हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जब हम मटेरियल डालते हैं तो वो बहुत तेज़ी से क्या मूव करने लगेगा, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, जो हल्के पार्टिकल्स होंगे, ठीक है, हल्के पार्टिकल्स तो टॉप पर आ जाएंगे और जो भारी पार्टिकल्स वो नीचे की तरफ हो जाएंगे। इसकी तरह एक हम इसका भी यूज़ करते हैं, वुडन चर्नर का घरों में यूज़ किया जाता है, ठीक है, अलग करने के लिए क्रीम, अ, हम इसका यूज़ करते हैं बटर को क्रीम से अलग करने के लिए, ठीक है। तो ये था हमारा चैप्टर 4 जो कंप्लीट हो चुका है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। तो आप क्वेश्चन आंसर को करने से पहले एक बार सभी की सभी जो इस वीडियो की पार्ट्स हैं उनको ज़रूर देखें ताकि आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएं। ओके बाय, हम मिलेंगे फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day.